हेले दोस्तों स्टॉक मार्केट लीडर में आपका स्वागत है ए वीडियो अच्छा लगी तो लाइक एंड शेर दरूर करना और सब्सक्राइब करना मत भूला आज हम एक ऐसे टॉप म्यूचल फंड की बारे में बात कर रहे हैं जो कम रिस्क में अच्छे खासे रिटर्न ब का साइज है 18,456 करोड और मिनिममम SIP आप इसमें 100 डुपीज के कर सकते हैं और इनको मंतली SIP से 82.40% अमांट मिलती है और इस फंड में वन टाइम में 17.60% लोगों ने इसमें वन टाइम अमांट एड किया और SIP में इसमें 82% के फंड्स आते हैं हर मंत अगर इसमें आप मंतली 5,000 इन्वेस्ट करते तो एक साल में आपके 69,289 रुपीज बन जाते और की टोटेल इन्वेस्मेंट होती 60,000 तो आपका यह SIP में 15.48% का रिटर्न दिका रहा है एक साल में अगर आप यही पैसे रिकरिंग में डालते तो आपको में 5% का रिटर्न मिलता तो इदर आपको 10% रिटर्न एक्स्ट्रा मिल रहा है विट रिस्क फ्री रिस्क है इसमें मगर उतनी नहीं है रिकरिंग विदाउट रिस्क है मगर उसमें रिटर्न भहुत कम मिलते हैं हमें अगर इसमें आप वन टाइम 16,000 इन्वेस्ट करते वाद तो आज एक साल बाद आपको 88,566 रुपीज मिलते हैं आपका 47.61% का रिटर्न मिल जाता आपको अगर वन टाइम इन्वेस्मेंट करते हैं तो आपको रिटर्न मिल जाता अगर इसमें वन टाइम आपने वन लेक इन्वेस्ट किया रहे था तो आज आपके 1,47,610 रुपीज उस एक लाग के उपर 47% आपको रिटर्न मिल जाता अभी इसके रिटर्न ड्रैंकिंग का इसी है देखते हैं एक साल में 47% तीन साल में 81% और पांच साल में 115% तो इसने पांच साल में पैसे डबल किया है अगर आप पैसे डबल करने के लिए बैंक में लखे गे तो मिनमम एट येर का पिरेड लगता है तो तीन साल पहले आप के पैसे डबल हो चुकि है इसमें तो इसके जैसे सिमिलर फंड देख सकते आप उन्होंने एक साल में 43% 25% 23% 25% किसी का भी इसके साथ नहीं है रिटर्न कम ही है रिटर्न ये अलग-अलग फंड से क्वांट अप्सूलूट डारेक्ट फंड बीन पी परिबास सस्टेनेबल इक्विटी हाइब्रेड फंड, DSP एक्विटीज, क्यानरा रोबेको इक्विटी हाइब्रेड फंड इसे अलग-अलग फंड से और ये 5 स्टार रेटिंग वाले फंड से तो आचलि हम देखते हैं इस फंड ने कौन से कौन से शेयर में कितना परसेंट इक्विटी होल्ड क इसका टॉप फोल्डर है ऐसे इसी बैंक इसमें उने 7.9% अपने फंड किया 7.9% इसमें इन्वेस्ट किया है एंटी पीसी में 7.4% भारती एटेल में 7.1% ओएल ओंजीस्टी में 5% हिंदाल को में 4.8% टाटा मोटर में 3.9% येच्चेल टेक्नोलोजी में 3.2% स्टेट बै के सब्सक्राइब पकड़ के रख़े लार्ट अब को ज्यादा गिरते भी नहीं और ज्यादा फास्ट बढ़ते भी नहीं तो वह में एक इक एक्वल रेटिंग के रिटन देते हैं तो अभी हम देखते हैं होल्डिंग ऐनलिसीस इन्होंने कितना पैसा किदर डाला है एन 30 करोड एक्विटी सेक्टर किस एक्विटी में किस किस सेक्टर में कितना अमांट अलोकेट करते हैं देखते हैं फैनेंशियल में 28 परसेंट एनर्जी में 19.8 परसेंट कम्मुनिकेशन में 10.4 परसेंट और में 10.3 परसेंट टेक्नोलोजी में नाइन पॉटफुलियो डाइवर्सिफएड बनाया है अगर आपके पास वन लाक है तो आप कैसे डाइवर्सिफएड कर सकते हैं इससे भी आप अपना परसेंटेज निकाल सकते हैं इन्होंने अभी डेविट सेक्टर में कैसे कैसे मनिया अलोकेट किया है वो देखते हैं ओधर्स में 40% फैननशियल में 30% स्वर्जिन बॉण्ड में 22% और कंस्ट्रक्शन में 6.4% और डेविट का इनका अमांट है 4088 करोड इसका expense ratio देखते हैं अगर हम इन से पैसा निकाल के लेंगे तो exit loader tax कितना है expense ratio है 1.21% inclusive GST और exit loader for unit of excess 10% of the investment and 1% will be charged for redemption within 1 year गर एक साल में आप पैसे निकाल लेते हैं तो 1% आपका redemption charge होगा और इसमें stamp duty लगते है 0.005% और minimum amount हम इसमें कितनी invest कर सकते हैं तो minimum SIP कर सकते है 100 और minimum first time investment करना पड़ेगा हमें 5000 और minimum second investment होगी हमारी 1000 तो आप देख सकते हैं इसमें minimum SIP कर सकते है 100 रुपीज के one time investment करना है first time तो 5000 लगेगा और second time हम 1000 भी invest कर सकते हैं तो यह top mutual fund है आप इसके बारे में जरूर सोच सकते हैं अगर आपको share में invest करना नहीं आता तो आप mutual fund की तरफ जा सकते हैं इसमें risk रहता है आप अपने risk management की risk management देखके आप इसमें पैसे invest करो कि सकते हैं